दोस्तो एक खिलकलाती हुई मुस्कान किसी भी व्यक्ति को अपनी तरफा कर सकती है और ये तो आप जानते ही हो कि खूबसूरत मुस्कान के पीछे दातों की कितनी एहम भूमिका होती है दात सिर्फ खाना खाने के लिए ही नहीं होते बलकि ये आपकी परसनेल्टी को एक नई पहचान देते हैं वहीं पर पीले दात का व्यक्तितो पर बुरा असर पड़ता है इसलिए दातों का स्वस्तो और साफ होना भूतियावशक होता है वैसे पानी में मौझूद कैमिकल रं पहुंचाते हैं लेकिन आज हम इस वीडियो के जरी आपको जो टूथपेस्ट के बारे में बता रहे हैं वो ना सिर्फ दातों का मोतियों जैसा चमकाता है बलकि उन्हें मजबूती भी परदान करता है तो दोस्तों ये जानते हैं जिस वीडियो के जरीए कि किस तरह से इस इस टूथपेस्ट को बनाने के लिए आप सबसे पहले एक कटोरी के अंदर आदा चमच बेकिंग सोडा डाल दीजिए फिर उसमें एक चमच नीबू का रस और एक केले के छिलके का सफेद भाग उतार कर आप मिला दीजिए आप जैसे कि इस वीडियो में देख रहे हैं आपको एक चमच की मदद से केले के अंदरूनी सफेद भाग को उतारना है तीनों सामगरियों को अच्छी तरह से तब तक आप मिलाए जब तक यो टूथ पेस्ट जैसा ना बन जाए इस टूथ पेस्ट का प्रयोग आपको खाने के कुछ देर बाद करना है आप या तो इसे ब्रस पर डाल ले और फिर इससे ब्रस करें या फिर आप इसे उंगली पर रख कर दातों पर कुछ देर तक मसाज करें लेकिन ध्यान रहे की ये उपाए आपको सबताह में केवल तीन बार ही प्रयोग करना है ना की रोचा ना दोस्तो केले के अंदर पोटेशियम मेगनेशियम और मेगनेज की भरमार होती है जो दातों की सारी गंदगी को दूर करता है वहीं बेकिंग सोडा दातों के पेलेपन को हटा कर चमक परदान करता है और नीमबू मसूडों को स्वस्तर रखने के साथ साथ दातों को भी मजबूत बनाता है इस तरह से ये टूथपेश्ट दातों की संपून देखबाल करता है तो दोस्तो ये था दातों को मोचियो जै से चमकाने का गजब का घरेलू टूथपेश्ट देख तो दोस्तों आज किस वीडियो में बस इतना ही थेंक्स पूर वोचिंग माई वीडियो फ्रेंड्स